स्री राम जे राम जे जे राम सुन सुब कथा भवानी राम चरित मानस भिमल कहा भुसुन्दि बखानी सुनास भिहग नायक गरुण शिवजी पार्वती जी से कहते हैं कि पार्वती जी तुम बिमल निर्मल रामचरित मानस सुनी कौन सी कथा उसके लिए नीचे बतला रहे हैं कहा भुसुन्दि बखानी सुना भिहग नायक गरुण जिस कथा को काक भुसुन्द जी ने कहा और गरुण जी ने सुना वही मरियादा पुरसोतम स्री रामचंद्र जी की कथा सुनो सो संबाद उदार जेही बिधिभा आगे कहब सुना हुराम अवतार चरित परम सुन्दर अनग वे परम पवित्र उदार चरित्र जो काक भुसुन्द और गरुण जी का जो संबाद हुआ है उसको मैं कहूंगा अनि रामचंद्र जी की कथा कहूंगा और जिस प्रकार से मरियादा पुरसोतम स्री रामचंद्र जी का अवतार हुआ उसमें क्या कारण था ये सब मैं आगे कहूंगा सुन हूं राम अवतार चरित्र परम सुन्दर अनग रामची का जो अवतार है उसको सुनो वे कैसा अवतार है परम पवित्र परम सुन्दर है और साथ साथ में अनग पाप से रहित कर देने वाला है हरी गुने नाम अपार कथा रूप अगनित अमित मैं निजमति अनुसार कहूं उमा सादर सुना हूं सिवजी कह रहे हैं कि हरी मरियादा पुरसोत्तम स्री रामचंदर जी के जो गुन है वे अपार हैं उनके जो नाम है वे अपार हैं कथाएं जो हैं उनकी वे अपार हैं उनके रूप जो हैं वे अपार हैं अगणित हैं चिनकी गड़ना नहीं की जा सकती मैं निजमति अनुसार सिव जी भी कह रहे हैं कि मैं अपनी मति के अनुसार अनि अपनी बुद्धी के अनुसार राम जी के निर्मल चरित्र को कहता हूँ और पार्वती जी आप बहुत ही आदर पूर्वक सुनो सुनिये सुनो गिर्जा हरी चरित सुहाए बिपुल बिशद निग मागम गाए कि पार्वती जी हरी जी के जो चरित्र हैं राम जी के जो चरित्र हैं वे बहुत ही सुन्दर हैं बेद सास्त्रों ने जिनका बहुत बिस्तार से वरणन किया है गाया है उन्ही को सुनो हरी अवतार हे तुझे ही होई इदमी धम कही जाई न सोई हरी मरियादा पुरसोतम स्री राम चंदर जी का अवतार जिस कारण से भी होता है वे ये निश्चित करके नहीं कहा जा सकता कि इसी कारण से अवतार हुआ उसमें अनेकों कारण हो सकते हैं इसको कोई भी नहीं जान सकता राम अतर्क्य बुद्धि मन बानी अमत हमार अस सुन ही सयानी हे सयानी पार्वती जी राम जी मन बुद्धि बारी से अतर्क हैं उनमें किसी भी प्रकार से तर्क नहीं किया जा सकता ऐसा मेरा मत है तदपि संत मुनी बेद पुराना अज्यसक चुकाहें स्वमति अनुमाना फिर भी बेद पुरान संत मुनी स्वमति अनुमाना अपनी मती के अपनी बुद्धि के अनुमान से जैसा जो भी कहते हैं तस मैं सुमुखे सुनावं तो ही असा मुझी परई जस कारण मुहीं उसी प्रकार से मैं आपको सुनाता हूं फिर मेरे को जैसा कारण समझ में आता है आ रहा है वे कारण भी बतलाता हूं कि जब जब होई धर्म कैहानी अबाढ़ा ही असुर अधम अभिमानी जब जब भी धर्म की हानी होने लगती है अथ्वा धर्म की हानी होती है असुर राक्षस बढ़ जाते हैं अभिमानी अधम नीच राक्षस बढ़ जाते हैं फिर क्या करते वी राक्षस कि करह अनीती जाई नहीं बरनी असीदई बीप्र धेनु सुर धर्नी अनीती करते हैं इतनी अनीती करते हैं कि जिसका वरणन भी नहीं किया जा सकता ब्राम्हन गाय और प्रत्वी को बहुत ही दुख पहुंचाते हैं तब तब प्रभुधरी बिविद सरीरा और हरही क्रपानिधी सज्जन पीरा तबी तबी प्रभुधरी बिविद सरीरा यहां बिविद लिखा हुआ है बिविद का मतलब यह होता है कि अनेक किसी का विशुरूप धारन करके देखिए कभी वही परप्रम परमात्मा वारा का रूप धारन कर लेते हैं तो कभी नर्सिंग का रूप धारन कर लेते हैं कभी मत्स का रूप धारन कर लेते हैं और कभी मरियादा अपुर्शोतम स्री रामचंदर जी का रूप धारन कर लेते हैं तब तब धरी प्रभु बिविद सरीरा हरही क्रपानिधी सज्जन पीरा तभी तभी प्रभु अनेक प्रकार का सरीर धारण करके विक्रपा निधी सजन साधुमों की पीडा को कश्ट को हरण करते हैं असुर मारि थापहिं सुरन राखहिं निजस्रुति से तु जग बिस्तारहिं बिशद जस राम जनम करे तु असुर मारि थापहिं सुरन राख्चसों को मार करके और सुर थापहिं देपताओं के इस थापना करते हैं और बेद की रक्षा करते हैं जग बिस्तारहिं बिशद जस राम जनम कर हे तु और संसार में यस को यस का बिस्तार करते हैं सोई जस गाई भगत भवत रहीं अक्रपा सिंदु जन हित तनुध रहीं भक्त लोग जो मरियादा प्रसोतम स्री राम चंद्र जी के भक्त हैं वे उन्हें की लीला को कागान करके और इस भवसागर से पार हो जाते हैं तु वी क्रपा के सागर क्रपा सिंदु जन हित मनुष्यों का हित करने के लिए ही सरीर का सरीर को धारन करते हैं राम जनम के हे तु अनेका अपरम बिचित्र एक ते एका राम चंद्र जी के जनम के कारण अनेक हैं और परम बिचित्र हैं एक से बढ़कर एक हैं लेकिन जनम एक दुई कहां बखानी असावधान सुनू सुमति भवानी मैं एक दो जनम की कथा कहता हूँ भवानी पारवती जी तुम सावधान होकर के सुनो कि द्वार पाल हरी के प्रिय दो अजय अरूबी जय जान सब को हरी भगवान विश्णू के अत्यंत प्रिय दो द्वार पाल थे जिनका नाम एक का नाम जय और दूसरे का नाम विजय था इस बात को सब कोई जानता है विप्रस्रापते दूनव भाई अत्तामस असुर देहतिन पाई ब्रामनों के स्राप से वे दोनों भाई कौन ब्रामन वे थे सनक सनंदन सनातन सनत कुमार इनी के स्राप से दोनों भाईयों ने तामसी राक्षसी दे को प्राप्त किया तो वे दोनों में एक का नाम हिरणा कश्यप और दूसरे का नाम हिरणा कश्यप और दूसरे का नाम हिरणा न्याक्श हुआ वे इतने बलवान हुए कि सुरपति मद मूचन सुरपति अर्था देवताओं के पती इंद्र के भी मद अहंकार को नश्ट कर देने वाले ऐसा संसार में बिदित है बिजई समर बीर बिख्याता अधरी बराह बपू एक निपाता युद्ध में वे बिजई ही होते बहुत बड़े बीर थे ऐसा बिख्यात है उनको मारने के लिए भगवान ने वाराह का रूप धारण किया और एक को अर्थात हिरन्ल्याप्च को मार दिये होई नरहरिदू शरप निमारा अजन प्रहलाद सुझस बिस्तारा फिर जो हिरना कश्यप बचा तो हिरना कश्यप के लिए उन्होंने नर्शिंग भगवात का रूप धारण किये और नर्शिंग का रूप धारण करके भविरना कश्यप को भी मार दिये और भक्त प्रहलाद के यस्का बिस्तार किये भये निशाचर जाईते महाबीर बलवान कुम्भ करन रावन सुभट सुरविजई जग जान वे दोनों के दोनों बहुत बड़े बलसाली बलवान निशाचर राक्षस हुए फिर हिरन्याक्ष और हिरना कश्यप के बाद में वे कुम्भ करन और रावन हुए एक कुम्भ करन हुआ और दूसरा रावन सुरविजई ये देबताओं को बिजए देबताओं पर बिजए प्राप्त कर लेते थे ऐसा संपूर संसार जानता है मुकुत न भये हते भगवाना अतीनि जनम दूज वचन प्रवाना भगवान के मारने पर भी ये मुक्त नहीं हुए वैसे भगवान के सामने जो अपने प्राणों को त्याकता है वे मुक्त हो जाता है लेकिन ये भगवान के मारने पर भी मुक्त नहीं हुए क्यों क्यों की ब्रामण ने स्राप दिया था ब्रामण के स्राप के बचन को सिद्ध करने के लिए वे मुक्त नहीं हुए भगवान के मारने पर भी एक बार तिन के हित लागी अधरिव शरीर भगवत अनुरागी एक बार उनके हित के लिए शरीर को धारण किये और परब्रम परमात्मा मर्यादा पुरसोतम से रामचंदर जी भगवतों के तो अनुरागी प्रेमी हैं कश्यप अदिती तहां पितु माता अदसरत कौसल लाबिख्याता कि कश्यप और अदिती पूर्व जनम में ये कश्यप और अदिती थे वही दूसरे जनम में दसरत और कौसल्या नाम से विख्यात हुए एक कलप एही बिधी अवतारा अच्चरित पवित्र किये संसारा एक कलप में इस प्रकार से प्रभू का अवतार हुआ और लीला करके संसार को पवित्र किये एक कलप सुर देखी दुखारे असमर जलंधर संसब हारे एक कलप में जलंधर से सभी देवता परास्त हो गए सभी देवता दुखी रहने लगे उन देवताओं को दुखी देख करके संभुकीन संग्राम अपारा अद्धनुजे महाबल मरईन मारा सिवजी ने अपार संग्राम किया जलंधर के साथ लेकिन फिर भी वे जलंधर नहीं मरता था और नहीं मरा क्यों नहीं मरा उसमें क्या कारण था कि परमसती अशुराधिपनारी अतेही बलताहिन जितनी पुरारी जलंधर की जो इस्त्री थी वे परमसती थी परमसती होने के कारण उसी के बल से भोले नाच जी जलंधर को नहीं मार पा रहे थे नहीं जीत पा रहे थे तो छल करिटारे उतासु ब्रत प्रभुसुर कारज कीन जब तेहित जाने उं मरम तब स्राप कोप करिदीन तो उस समय भगवान विश्णु ने ही छल कर टारे उतासु ब्रत छल करके जलंधर की पत्नी का ब्रत खतम कर दिया जो सतित्तु का ब्रिथा उसको समाप्त कर दिया क्यों ऐसा क्यों कि ये सुर कारज कीन देपताओं का कार करने के लिए अजब तेहि जाने उं मरम तब जब जलंधर की पत्नी ने ये बात जानी तो स्राप कोप कर दे गुस्सा हो करके मेरे को भी स्राप दे दिया आईए दो बार भगवान का नाम लेते हैं श्री राम जे राम जे जे राम वीडियो को लाइक शेर सस्क्राइब करें और अपने मित्रों को भी इस धर्ब धार्मिक चैनल से जोड़ें जे स्री राम जे स्री राम